प्रकोंदर स्क्रावद्राइए टिर्म्राइए टोर्तिक चूंपर रहा है इनसान साइध ही उसे बच पा रहा होगा आखिर डिप्रेशन का इलाज खुद कैसे करें बहुत सारी डर्ग साज अवेलेबल हैं डिप्रेशन के इलाज के लिए लेकिन परभावकारी तरीका तो खुद इलाज कराना या कॉंसलिंग और थेरपी है तो खुद इलाज कैसे करे बिना दवाओं के डिप्रेशन का इलाज कैसे करें आज मैं एक अद्बुत छोटा सा टिप्स बताने जा रहा हूँ हेलो नमस्कार मैं मिश्च साइको गुरु राजिंदर जोद्पुरी आज की इस अद्बुत नेचुरल वीडियो में आपका तहदिल से स्वागत करता हूँ ओनलाइन कांस्लिंग साइको ठेरपी से इलाज डिप्रेशन का आसान और सस्ता होता जा रहा है आज का वीडियो भी ओनलाइन मेंटल हैल्थ के तहद आप तक पहुँच रहा है डिप्रेशन का इलाज खुद कैसे करें या टोकिंग ठेरपी है क्या टोकिंग ठेरपी एक ऐ प्रचिडा हो जाता है बातें उसको अच्छी नहीं लगती है तो करना क्या है कि परिवार में किसी को डिप्रेशन है तो उसके साथ लगातार एक समूधिंग बाचित की जाए जिसे इंपैथी कहते हैं सिंपैथी नहीं सहानुबूती से भी परे जो परानुबूती है उसकी भावना को समझना है जो डिप्रेशन से गर्चित इनसान है उसके दर्द को समझना है उसे कोई लेक्चर नहीं देना है उसे उपदेश नहीं जीन बस दिल के दर्द को समझना है उसको अनुभाव करना है दिल से उसको सुनना है डिप्रेशन वाले को कोई सुन ले दिल से अगर कोई सुन ले और डिप्रेशन वाला बात अगर अपनी किसी दूसरे को बता दे बिना किसी भी डर के क्योंकि आज सुनने को कोई तैयार नहीं है क्योंकि सुनने के लिए समय किसके पास है आज इनसान के पास चंद मिनिटें ही है चंद मिनिटों के इलाबा कोई सुनके राजी नहीं है और वास्तों में सुनना लोगों को आता ही नहीं है वो सुन पाते ही नहीं है तो डिप्रेशन वाले को कभी बीज में ना टोकें, कभी भी उसकी बात को गलत वे से ना लें, समझाने का उसे प्रयास नहीं करें, समझने का प्रयास करें, क्योंकि डिप्रेशन में इलाज तब होता है, जब समझने का प्रयास किया जाता है, ना कि समझाने का, क्योंकि दिल में नहीं रखनी हैं बतानी हैं दूसरे को बतानी है जाहे वो ठेरपिस्ट हो सकता है काउंसलर हो सकता है दोस्त हो सकता है पत्नी हो सकती है अगर पत्नी को डिप्रेशन है तो हस्पेंड हो सकता है बच्चे हो सकते हैं कोई भी विश्वास पातर हो सकता है उसके साथ बा चोड़ें उसका mood press करने की कोशिस करते रहें उसके लिए अलग अलग चीजें variety पेस करते रहें उसके लिए bad news ना कोई भी कठी करें good news उसे देते रहें क्योंकि depression के अंदर इंसान उदास होता है negative खबरों से negative news से तो depression जिसको है वो TV अख़वार पढ़ना बिल्कुल बंद कर क्योंकि depression और anxiety disorder बाकी रोगों का कारण ये TV और अख़वार भी बहुत बड़ा है तो TV और अख़वार बंद कर देने हैं और अपना कोई sport group join कर लेना है depression जिसको है उसे खेलने में रूची लेनी है क्योंकि खेलने से depression रहता नहीं है अगर उसे खेलना पसंद है तो ground में जा कहीं भी गिरें अपने स्रीर को पूरी तरह से flexible बनाएं बस बचा के ना रखें depression का इलाज हो जाता है उसे गाना चाल लगता है पागलों की तरह गाएं अगर उसे डांस करना चाल लगता है पागलों की तरह डांस करें जुमें बस डांस करें पांस मिनिट बाद depression गायब हो कुण दिप्रेशन के लिए अगर को किसी को भी डिप्रेशन है तो सिधी बात कर सकते हैं Online counseling psychó therapy ले सकते हैं चुक ना जाना Online मुझसे दिल की बात बताना और डिप्रेשन की बात बताना डिप्रेशन की बात बताते हैं Depression का इलाज पका मानिए आप इन वीडियोज के लिए समय निकालते हैं और समय से मैं प्रसेर करते हैं इसके लिए मैं मिश्च साइको गुरू राजेंदर जोदपुरिया सिर्शा टेक्निकल चैनल के साथ आपका तैद दिल से धन्यवादी हूं सिर्शा टेक्निकल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा थेंक यू